यही मैं पूछा तब परफेक्ट है, सही एड्रेस पे आया हूँ। ये रहा अपना कॉलेज, अपना कॉलेज नहीं मतलब जहाँ पे एग्ज़ाम देना है cat का। तो एक बार देख लेते हैं। मैंने गेट पे पूछा वो भाई से, तो बोले ठीक है आप जाके देख सकते हो। आज के ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आज सत्ताईस नवंबर और मैं जा रहा हूँ विरार, जहाँ पे कल मेरा एग्ज़ाम है cat का। तो आज जाके दिखाता हूँ कि एग्जैक्टली कहाँ है। तो आज सारा काम राहुल को ही करना पड़ेगा, नीचे का रूम का सफाई, ऊपर का अभी बर्तन साफ कर रहे हैं। तो मैं निकलता हूँ, अभी समय हो चुका है बारह बज के आठ मिनट। तो चलिए चलते हैं। मैंने बैग भी ले लिया है क्योंकि बैग में मुझे पीने का पानी रखना था। दोपहर का टाइम है तो एकदम खाली शांत शांत है पूरा। ये पीछे भी देखो, दूर दूर तक नहीं है कोई अभी। ये देखिए विरार का टिकट। बांद्रा ट्रेन आ गई है। वडाला स्टेशन से विरार जाने में मुझे डेढ़ घंटे के आसपास लगेंगे। मैं पहुंच गया माहिम स्टेशन पे और ये ट्रेन बांद्रा तक जाएगी, इसलिए मुझे माहिम में चेंज नहीं करना पड़ रहा है। और वो देखिए एक वेस्टर्न लाइन की ट्रेन जा रही है, तो इस ट्रेन से मैं डायरेक्ट जाऊंगा बांद्रा तक और बांद्रा से ट्रेन चेंज करूंगा। मैं पहुंच गया बांद्रा स्टेशन पर और अभी हो रहे हैं बारह चालीस। थोड़ा सफ़र समुद्र के ऊपर से भी। मैं अभी पहुंच गया हूं वसई रोड और बांद्रा से मैंने डायरेक्ट ट्रेन विरार का नहीं पकड़ा क्योंकि वसई की ट्रेन छूट रही थी, तो मैं वसई की ट्रेन में बैठ गया। अब आ गया हूँ वसई रोड, यहाँ से ले लूँगा विरार का ट्रेन। और अभी हो रहे हैं एक सैंतालीस। विरार तक जाने वाली ट्रेन आ गई है। विरार स्टेशन से देखिए जीवदानी मंदिर है, बहुत फेमस मंदिर है जो पहाड़ के एकदम टॉप पे है। वहाँ जाने के लिए हमें यहीं आना पड़ता है। देखिए जूम करने के बाद दिखाई देता है, यहाँ हमें भी आना है। अभी मैं बस का वेट कर रहा हूँ और बस स्टॉप तो यहाँ पे नहीं है, लेकिन गूगल पे दिखा रहा है कि यहाँ पे बस रुकती है तीन सौ तीन और तीन सौ आठ। और यहाँ पे जिनका शॉप है उनसे मैंने पूछा भी तो बोले हाँ अगर हाथ दिखाओगे तो रुकेगा बस। ये गई मेरी तीन सौ तीन नंबर की बस। मुझे जिस कॉलेज में जाना है उसका ये बस स्टॉप है, बीवा कॉलेज। यहाँ पर तो बहुत अच्छा लग रहा है, एकदम गांव जैसा है। और मैप में दिखा रहा है कि मैं जहाँ पे उतरा हूँ रोड पे वहाँ से दस मिनट लगेगा, आठ सौ मीटर है अंदर। तो अभी मैं उसी पे चल रहा हूँ, दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए एकदम गांव जैसे घर हैं और गांव जैसा रोड। और यहाँ देखो मुर्गी की आवाज़ भी आ रही है। यहाँ बहुत शांति है, सच में एकदम गांव जैसा है, पूरा एकदम सन्नाटा है। मुंबई से थोड़ा दूर आओ जहाँ शांति रहती है, बहुत अच्छा लगता है। यहाँ भी बीवा कॉलेज का बस स्टॉप है, लेकिन पता नहीं यहाँ कौन सा बस आता है। और ये देखिए बोर्ड लगा हुआ है, मुझे इसी साइड जाना है। गूगल मैप ने एकदम सही दिखाया, बस टाइमिंग जो दिखाया जब मैं बस स्टॉप पे वेट कर रहा था, मतलब बस स्टॉप तो था ही नहीं वहाँ पे, गूगल पे दिखा रहा था कि यहाँ पे बस रुकेगी। तो जिस टाइम पे वो दिखाया कि यहाँ इतने बजे आएगी बस, उतने ही टाइम पे आई। और ये कॉलेज भी रोड मेन रोड से आठ सौ मीटर दूर दिखा रहा था, एग्जैक्ट आठ सौ मीटर दूर दूर ही है, उससे ज़्यादा नहीं है। और ये देखिए कैसा एकदम रास्ता है, छोटे छोटे पेड़ से भरा हुआ। यहाँ पाइप फूटा है, पानी बह रहा है।
एक्चुअली एग्ज़ाम तो कल है संडे को, लेकिन आज आ गया ताकि अच्छे से पता चल जाए एग्जैक्ट कहाँ है, ताकि कल लेट ना हो, टाइम पे आ जाऊँ मैं। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है ऐसे जगह पे आके जहाँ मतलब और कोई भीड़ भाड़ नहीं है, एकदम शांति है, हमारे गांव जैसा फील आ रहा है। पीपल का पेड़ देखिए कितना ऊपर इसके मिट्टी पाटा गया, कितना बढ़िया लग रहा है। सामने देखिए मैंने एकदम जूम किया हुआ है, वो दूर है, बच्चों की झुंड जैसे गांव में रहता है, देख के बहुत अच्छा लगता है। ये रहा अपना कॉलेज, अपना कॉलेज नहीं मतलब जहाँ पे एग्ज़ाम देना है cat का। तो एक बार देख लेते हैं। मैंने गेट पे पूछा वो भाई से, तो बोले ठीक है आप जाके देख सकते हो। तो अभी मैं जा रहा हूँ रिटर्न, देख लिया, अंदर भी एक भैया से मिला, उन्होंने कहा कि हाँ यहीं है, यहीं पे आ जाना कल। तो रिटर्न चलता हूँ। ये देखिए आप कॉलेज, यह है कॉलेज का बोर्ड। कुछ प्रॉपर ले लिया, देख लिया। अब इस पगडंडी रास्ते पे आगे जा रहा हूँ जो कच्चा रास्ता है मिट्टी का, क्यों क्योंकि वहाँ पे मुझे थोड़े बच्चे दिखे हैं जो चार पांच झुंड में है। एक बच्चा ये देखिए बैट लेके जा रहा है, तो शायद यहाँ पे कहीं खेलते होंगे, तो उनको देखूँगा थोड़ा टाइम। उन्हें देख के मुझे मेरा बचपन याद आ गया, जैसे हम लोग गाँव में खेलते थे। थोड़ा टाइम उनको देख के अपनी पुरानी याद ताज़ा करूँगा, फिर रिटर्न चला जाऊँगा। अब तो सब कुछ प्रॉपर पता ही चल गया है। क्रिकेट खेलना चालू कर दिए हैं और सब अपने अपने फील्डिंग पे पहुँच गए। सिक्स मार भाव आता। ओ चलता हूँ रिटर्न। एक मैच मैंने पूरा देखा, तीन तीन ओवर का था, जिसमें पहली टीम जीती जिन्होंने पहले बैटिंग किया था। इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से यही है, जो पहली <laughs> जो पहले बैटिंग करता है वही जीतता है। जो टॉस जीता वो पहले बैटिंग किया वही जीता। तो अब चलता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ से जाने में ढाई तीन घंटे लगेंगे और अभी साढ़े तीन बज चुके हैं। और ये देखिए बांस, यहाँ पे मिट्टी की और ये जो जो घास वास है इसका खुशबू बहुत बढ़िया आता है। <laughs> लेकिन मज़ा आया आज, आसानी से मिल भी गया और अच्छी जगह है, एकदम बढ़िया जगह। यहाँ पे एक गौशाला भी है, ये आज लेट हो गया है लेकिन कल इसके अंदर जाएंगे अगर वो हमें जाने देंगे तो एग्ज़ाम के बाद। मुझे थोड़ा सा अच्छा मिट्टी दिखा तो भर लिया अपने गमलों के लिए। इमली का पेड़, इमली का, लेकिन सारी इमली ऊपर ऊपर है, तोड़ेंगे कैसे। हाँ गांव एरिया में कोई मस्त बंगला बनवा रहा है, ये देखिए काम चालू है। भी हमारी आ रही है वो देखिए येलो वाली, बस में मैं बैठ गया और ये बस भी जाएगी विरार तीन सौ चार नंबर की, और ये है इसका बीस रुपये का टिकट। इनसे बड़ा स्वाभिमानी व्यक्ति और कहाँ मिलेगा। वो जो बच्ची बैठी है उसके राइट साइड में जो अंकल जी बैठे हैं वो देख नहीं सकते, लेकिन फिर भी वो कैलेंडर बेच रहे हैं चालीस रुपये का एक। और कई सारे लोग आ रहे हैं, उनसे कैलेंडर भी ले रहे हैं, क्योंकि उनको भी दिख रहा है कि हाँ कोई ऐसा व्यक्ति है जो देख नहीं सकता फिर भी कैलेंडर बेच रहा है, कितनी बड़ी बात है। तो हम सब क्या नहीं कर सकते, हमारे पास तो सब कुछ है। यहाँ से इतनी बड़ी मोटिवेशन मिलती है मुझे खुद को कि भगवान ने मुझे सब कुछ दिया है, तो मैं क्यों ना कुछ बड़ी चीज़ के लिए ट्राई करूँ। हो ना हो वो अलग बात है, लेकिन मैं अपने तरफ से पूरी कोशिश करूँ, कभी ना निराश हूँ। रिजल्ट चाहे जो आए, लेकिन बड़े के लिए कोशिश करूँ और जितना मुझसे मेहनत हो सके मैं उतना करूँ। और ये देखिए वो नोट को कैसे पहचान रहे उसको छू के। ये भाई साहब ने पचास रुपया दिया तो दस रुपया उनको रिटर्न करना था, तो अंकल जी उस नोट को अच्छी तरीके से छू रहे हैं। आपको भी पता होगा कि हर नोट पे ऐसे कुछ छपे रहते हैं जिससे जो देख नहीं सकता वो भी नोटों को अच्छी तरीके से छू के पहचान सकता है कि हाँ ये दस रुपये की नोट है, ये बीस रुपये की नोट है। भारत सरकार इसलिए ऐसे कुछ उसमें बिंदु या फिर ऐसे कुछ रहता है जो मुझे भी नहीं पता, लेकिन हाँ सुना है कि नोटों में ऐसी चीज़ें भी होती हैं। और अभी चार बज के चौदह मिनट हो चुके हैं, मैं विरार स्टेशन पे आ चुका हूँ। अब यहाँ से डायरेक्ट ट्रेन लूँगा। अभी अभी जस्ट एक चीज़ और मैंने नोटिस किया, वो अंकल जी से रिलेटेड ही मेरे दिमाग में चल रहा था, तभी मुझे सामने के प्लेटफॉर्म पे एक और भाई दिखे जो देख नहीं सकते, और वो देखिए जहाँ पे वो खड़े हैं वहाँ पे रेड रेड ऐसा बना हुआ है। आज से पहले मैंने कभी नोटिस नहीं किया, शायद आपने किया होगा कि जहाँ पे ऐसा विकलांग दिव्यांग सीट रहता है वहाँ पे ऐसे बना रहते हैं। इस प्लेटफॉर्म पे भी देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ, ऐसे बना हुआ है ताकि जो लोग देख नहीं सकते वो चलते चलते आएँ और यहाँ पे खड़े होके खड़े हो जाएँ। जस्ट यहीं पे वो डिब्बा लगता है जिस पे दिव्यांग लोग बैठते हैं। ये देखिए यहाँ पे साइन भी लगा हुआ है, और फिर वो अपने ट्रेन में आसानी से चढ़ जाएँ। तो ऐसी सारी चीज़ें भी हमारे आसपास होती हैं, लेकिन हमारा जल्दी उस पर ध्यान नहीं जाता। मेरा ही आज पहली बार गया। मैं घर आया और आज भूल गया कि मैंने एडिटिंग ही नहीं किया। अभी साढ़े आठ बजे एडिटिंग अभी कंप्लीट हुई है जस्ट, तो आज वीडियो आपको थोड़ा लेट मिलेगा। आज का वीडियो बहुत स्पेशल है, बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ हुई। मैं विरार गया, वहाँ कॉलेज देखा और फिर बच्चों को देखा खेलते हुए, तो कुछ पुरानी याद ताज़ा हो गई। और फिर प्लेटफॉर्म पे वो अंकल जी को देखा जो देख नहीं सकते थे फिर भी कैलेंडर बेच रहे थे। तो आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना, कुछ कमेंट हो आपके मन में तो ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं कल रात आठ बजे नए ब्लॉग के साथ। Thank you for watching, bye. देख के मुझे मेरा बचपन याद आ गया याद आ गया उन्हें देख के मुझे मेरा बचपन याद आ गया।